आज हम बनाएँगे बेसन और सूजी के दानेदार लड्डू, जो सभी के फेवरेट होते हैं। ये जितने बनने में आसान है, खाने में उतने ही ज़्यादा स्वादिष्ट हैं। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Manohar ki rasoi में। बेसन और रवा के लड्डू अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो बहुत ही परफेक्ट बनेंगे और बिगनर्स भी पहली बार में ही आसानी से दानेदार लड्डू बना सकते हैं। तो चलिए हम लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए बिना देर किए लड्डू बनाना स्टार्ट करें। सबसे पहले मैंने गैस पर एक पैन रखा है, इसमें डाल देंगे हम दो चम्मच देसी घी। आधी कटोरी मैंने सूजी ली है। सूजी को हम रोस्ट कर लेंगे। दो मिनट के लिए लगातार चलाते हुए हमें सूजी को रोस्ट करना है। सूजी डालने से बेसन के लड्डू दानेदार बनते हैं। तो अगर आप मोटा वाला बेसन ले रहे हैं तो सूजी को स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन बेसन के लड्डुओं में सूजी का टेस्ट अलग आता है और बहुत ही अच्छा लगता है। तो दो मिनट के लिए हम घी में रोस्ट कर लेंगे सूजी को। बहुत ही जल्दी सूजी सिक जाती है। हमें लगातार चलाते जाना है और गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। ये देखिए हमारी सूजी को हमने सेक लिया है। अब ये बेसन के साथ और सिक जाएगी। अब एक कटोरी मैंने यहाँ बेसन लिया है। अब इसमें तीन चम्मच मैं घी और डाल देती हूँ। जितनी ज़रूरत होगी हम घी और ले लेंगे, लेकिन एक साथ हम घी नहीं डालेंगे। अब लगातार चलाते हुए बेसन को भी भून लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखेंगे। बहुत ही टेस्टी बनते हैं ये लड्डू। इस तरीके से आप एक बार ज़रूर बना कर देखें। लगातार चलाते हुए हमें बेसन को 10 से 15 मिनट तक भूनना है। ये देखिए घी हमारा परफेक्ट है, इससे ज़्यादा घी नहीं डालेंगे। जैसे जैसे ये बेसन सिकेगा वैसे वैसे घी इससे थोड़ा अलग भी होता जाएगा और आसानी से आटा चलने लगेगा। ज़्यादा घी डालने से लड्डू बनते नहीं हैं, फैलने लग जाते हैं। तो हमें जितनी ज़रूरत होगी हम उतना ही घी डालेंगे। आटा गीला हो जाए बस एक बार में इतना ही घी डालेंगे और लगातार चलाते हुए हम बेसन को भून लेंगे। आप हेल्दी तरीके से बेसन के लड्डू घर पे ही बना सकते हैं और अपने बच्चों को और परिवार को खिला सकते हैं। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाएं।
जैसे जैसे बेसन सिकेगा, इसमें से खुशबू आने लगेगी और घी भी इससे अलग होने लगेगा। तो तब तक हमें लगातार चलाते जाना है। यहाँ पर आपको गैस की फ्लेम को बिल्कुल भी तेज़ नहीं करना है, नहीं तो बेसन जल जाएगा और अंदर से कच्चा रह जाएगा। तो पेशेंस के साथ आप लगातार चलाते हुए बेसन को पकाएँ। देखिए धीरे धीरे हमारा बेसन में से घी अलग होने लगा है और आसानी से चलने लगा है। थोड़ी देर इसे और चलाएँगे। अब इसमें थोड़े से हम पानी के छींटे डालेंगे। इससे क्या होता है कि हमारे लड्डू जो हैं बहुत ही दानेदार बनते हैं। ये देखिए थोड़े से पानी डालने से झाग आ गया है, तो इसको मिटाते हुए हम लगातार चलाते जाएँगे। तो देखिए बेसन हमारा अच्छे से सिक गया है, इसका कलर भी बहुत अच्छा आया है। एक से दो मिनट इसे और चलाएँगे। गैस की फ्लेम धीरे ही रखी है हमने। देखिए बेसन हमारा सिक गया है। पानी के छींटे डालने से खिले खिले लड्डू बनते हैं। एक से दो मिनट हम और चला लेंगे। धीमी आंच पे ही चला रही हूँ मैं। देखिए बहुत ही अच्छा कलर आया है। अब इसमें मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल रही हूँ। आप डालना चाहें तो डालें, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं। और फूड कलर डालें तो लास्ट में ही डालें, जब बेसन सिक जाए अच्छे से। अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये लीजिए बेसन हमारा तैयार है, अच्छे से सिक गया है। अब इसको ठंडा होने के लिए रख देते हैं। जब ठंडा हो जाएगा तब हम इसमें शक्कर मिलाएंगे। ये देखिए इतना घी लगा है हमारा। अब इसको एक बर्तन में निकाल देते हैं। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा बीस मिनट लगे हैं मुझे। ठंडा हो गया। अब इसमें डाल देंगे थोड़ी सी कुटी हुई इलायची। इलायची डालने से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है लड्डुओं में। ये नारियल का बुरादा डाल रही हूँ मैं थोड़ा सा। ये एक कटोरी से थोड़ी सी कम शक्कर डाल रही हूँ। ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। अगर आप मीठा ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा डालें। थोड़े से बादाम कूट लिए हैं, इनको भी डाल देंगे। आप अपने मनपसंद के कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। सब चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
यहाँ मैंने मीठे के लिए बूरा शक्कर का यूज़ किया है। अगर आपके पास बूरा शक्कर नहीं है तो आप नॉर्मल चीनी को पीस कर भी डाल सकते हैं या चीनी की जगह आप गुड़ भी डाल सकते हैं। इससे लड्डू बहुत ही हेल्दी हो जाएंगे। अब हम इसके छोटे-छोटे लड्डू बना लेते हैं। बहुत ही जल्दी बनकर तैयार हो जाते हैं। पंद्रह से बीस मिनट इसे सेकने में लगा है और पाँच से सात मिनट इसे बनाने में लगेगा। तो आप भी इस तरीके से ज़रूर बनाएं।
बच्चों को बहुत ही अच्छे लगते हैं और हेल्दी तरीके से हम घर पर ही बना सकते हैं, बिल्कुल मार्केट जैसे लड्डू। देखिए सारे लड्डू हम इसी तरीके से बना लेंगे।
तो आप भी इस तरीके से घर पर लड्डू बनाइए और ये वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएँ। और वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।